Good morning all my dear students. Chapter two rainbow part two का वीडियो नंबर थर्ड ये मैं लेकर आया हूँ आपके लिए। ये तीसरी वीडियो है, चार पैराग्राफ तक मैं पढ़ा चुका हूँ, आज पांचवा पैराग्राफ पढ़ाऊंगा। किताब अपने हाथों में रखें और आइए शुरू करते हैं आज से फिफ्थ पैराग्राफ। वीडियो को पूरा देखिए और ऑनलाइन देखिए। किसी भी टीचर का अगर आप वीडियो देखते हैं ताकि उसको इनकरेजमेंट मिले कि उसके स्टूडेंट्स उनके वीडियोज़ को पढ़ रहे हैं। और आप अपनी हाजिरी भी लगाइए, इसके लिए लाइक का बटन और नीचे कमेंट सेक्शन होता है, कम से कम आप ये बताइए कि आप हमारे विद्यार्थी हैं और आप ये वीडियो पढ़ रहे हैं, कम से कम अपना नाम और अपना रिएक्शन जरूर देकर जाए। तो आइए शुरू करते हैं chapter number two para number five. तो पैरा नंबर फाइव में Dr Zakir Hussain कहते हैं कि मैं, अगर आपने पिछला वीडियो देखा है तो आपने ये जाना होगा कि वो कहते हैं कि हमारे देश के लोगों का कल्चर, हमारे देश के लोगों का मान्यताएं अलग-अलग है। तो अब उन्हीं मान्यताओं के बारे में ये बता रहे हैं कि मैं ये प्लेज करता हूँ, मैं ये शपथ लेता हूँ कि मैं जितने भी वैल्यूज़ हैं हमारे देश में अलग-अलग लोगों का, जो भी उनका कल्चर है, मैं उन कल्चर की सेवा करूंगा। मैं ये नहीं देखूंगा कि वो कल्चर कहाँ से आया है और किसके द्वारा वो दिया गया है, मुझे इससे नहीं मतलब होगा किसने बनाया और कहाँ से आया, इससे नहीं मतलब है। मैं उन कल्चर की सेवा करने की शपथ लेता हूँ। मैं ये प्लेज करता हूं कि मैं अपने कंट्री के कल्चर की टोटलिटी का सेवा करूंगा, जो भी कल्चर है, जितने भी कल्चर है, टोटल करूंगा, एकीकरण करूंगा और उनकी सेवा करूंगा। मैं ये प्लेज करता हूं कि मैं अपने कंट्री के प्रति पूरी लॉयल्टी दिखाऊंगा, पूरी वफादारी की मैं शपथ लेता हूं। मैं बिना रिलीजन और बिना लैंग्वेज के भेदभाव के अपने देश के प्रति वफादार बना रहूंगा। बिना भाषा और बिना धर्म के भेदभाव के मैं अपने राष्ट्र के प्रति अपनी वफादारी की शपथ लेता हूं। आई प्लेज, मैं ये प्लेज करता हूं, मैं ये शपथ लेता हूं कि मैं अपने देश के स्ट्रेंथ और प्रोग्रेस के लिए काम करूंगा, देश की शक्ति और तरक्की के लिए काम करूंगा, यहां के लोगों के वेलफेयर के लिए काम करूंगा। वेलफेयर बोले तो भलाई के लिए, मैं अपने देश के भलाई के लिए के लिए काम करूंगा, इरेस्पेक्टिव ऑफ कलर, कास्ट और क्रीड। और इस प्रोसेस में मैं कोई डिस्टिंक्शन नहीं करूंगा। डिस्टिंक्शन मतलब भेदभाव, ना मैं कलर, ना कास्ट, ना क्रीड, ये तीन सी हैं जो मनुष्य को बांट देता है। कलर, रंग, कास्ट, जाति, क्रीड, धर्म, मत, तीनों में सी होता है। तो ये तीनों सी का डिस्टिंक्शन मैं नहीं करूंगा, भेदभाव नहीं करूंगा और मैं अपने देश की सेवा करूंगा और लोगों की भलाई के लिए कार्य करूंगा।
आगे वो कहते हैं कि the whole of Bharat is my home, इसीलिए चैप्टर का नाम भी पड़ा है Bharat मेरा घर है। ये पूरा Bharat मेरा घर है। And its people my family, और यहाँ के जो लोग हैं वो मेरे परिवार है। ये Bharat मेरा घर है, यहाँ के लोग मेरे परिवार हैं। The people have chosen me, लोगों ने चुनाव किया है मेरा इस फैमिली का हेड बनाने के लिए, इस परिवार का मुखिया बनाने के लिए लोगों ने मेरा इलेक्शन किया है और उन्होंने मुझे मुखिया बनाया है फॉर अ सर्टेन टाइम, एक निश्चित समय तक, अनलिमिटेड पीरियड तक मैं नहीं बना हूं Bharat का राष्ट्रपति। इसका एक सर्टेन पीरियड है, इस पीरियड के बाद मेरा टेन्योर यानी कि कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। इस टेन्योर में, इस समयावधि में मैं ये पूरी कोशिश करूंगा कि इस घर का मुखिया अगर मैं हूं तो घर को मैं ब्यूटीफुल बना सकूं, घर को मैं पीसफुल बना सकूं, घर को मैं प्रॉस्पेरस बना सकूं, मैं सुंदर, शांति प्रिय और इसको सुखी संपन्न बनाने की पूरी कोशिश करूंगा, एंडेवर करूंगा। एक ऐसा घर बनाऊंगा जो कि वर्दी हो, अर्थात लायक हो, जहां पर अलग-अलग काम करने वाले लोग, अलग-अलग धर्म मानने वाले लोग, अलग-अलग जाति से बिलोंग करने वाले लोग, सारे लोग इस घर में रह सके और किसी को ऐसा ना लगे कि वो सारे अलग-अलग हैं। एक ऐसा घर बनाऊंगा मैं। देखिए कितनी अच्छी बात कह रहे हैं Dr Zakir Hussain कि मैं एक ऐसा घर बना दूंगा जहां पर रहेंगे हर जाति धर्म के लोग, लेकिन लगेगा नहीं किसी को कि कोई अलग है, सब एक साथ रहेंगे और सारे लोग मिलकर इस घर की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करेंगे। मैं एक ऐसा घर बनाऊंगा। तो Dr Zakir Hussain इस पांचवें पैराग्राफ में अपनी पूरा, अपनी समर्पण के साथ साथ लोगों पर विश्वास भी जताते हैं कि हम सब लोग मिलकर Bharat को एक अच्छा घर बना देंगे। तो पैरा नंबर 6 देखें आप। पैरा नंबर 6 में Dr Zakir Hussain करें कि मुझे इस परिवार का मुखिया तो बनाया गया है, but the family is big, परिवार बड़ा है, एंड इज ग्रोइंग, और बढ़ भी रहा है, काफी इनकन्वीनियंट पेस पर बढ़ रहा है। हमारे देश का पॉपुलेशन कितना बढ़ता है ये तो आप भी जानते हो ना, ये तब की बात है 1967 की। वो कहते हैं बहुत तेजी से बढ़ भी रहा है हमारे देश का पॉपुलेशन, देश बड़ा भी है और बढ़ भी बहुत तेजी से रहा है। तो हम सभी को अपने देश की लाइफ को बनाने के लिए, अपने लाइफ को अच्छा बनाने के लिए हम सभी को कंट्रीब्यूशन करना होगा, हम सभी को मिलकर वर्क करना होगा। सब अपने अपने तरीके से वर्क करेगा, क्योंकि जो टास्क हमारे सामने है वो बहुत बड़ा है, डिमांडिंग है। वो डिमांड कर रहा है आपसे कि आप काम करो सब कोई, ऐसा नहीं कि आप चुपचाप बैठे रहो।
हाथ मोड़ के फोल्ड करके बैठ जाओ और अपने देश में फ्रस्ट्रेशन को एंडेमिक बनते हुए देखो। मतलब चुपचाप बैठ जाओ, अगर आप काम नहीं करोगे तो क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन आपके देश में अस्थाई घर बना लेगा, निराशा आ जाएगी आपके देश में, हताशा आ जाएगी आपके देश में, तब आप क्या करोगे? तो वो कहते हैं कि आप चुपचाप ना बैठो, बल्कि देखो अपने देश की स्थिति को गौर से देखो और उसके लिए काम करो। आगे कहते हैं ये जो सिचुएशन है ये डिमांड कर रहा है हमसे वर्क करने के लिए, मोर एंड मोर वर्क करने के लिए, साइलेंट एंड सिंसियर वर्क करने के लिए। साइलेंट होके वर्क करो लेकिन सिंसियर, सच्चाई से वर्क करो लेकिन हल्ला ना करो, शोर ना करो। वर्क करो लेकिन हल्ला ना करो कि मैं ये कर रहा हूं, मैं वो कर रहा हूं। जैसे पॉलिटिशियंस क्या करते हैं, एक वर्क करेंगे उसको वन इंटू टेन और वन इंटू हंड्रेड करके उसको आपके सामने आकर शोर करके बताते हैं। लेकिन अगर आप, आप एक जिम्मेदार नागरिक है अपने देश के, तो वर्क करो लेकिन साइलेंट और सिंसियर, पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ, लेकिन बगैर शोर किए। सॉलिड रिकंस्ट्रक्शन करना हम अपने, हमें अपने देश का, अपने देश के कल्चरल लाइफ का और मटेरियल लाइफ का, स्पिरिचुअल और मटेरियल दोनों, आध्यात्मिक और भौतिक दोनों जीवन का नवनिर्माण करना है, सॉलिड निर्माण करना है और इसको बनाना है अपने देश को। तो ये पैरा नंबर सिक्स जिसमें Dr Zakir Hussain हम सभी से वर्क करने के लिए कहते हैं, क्योंकि परिवार बड़ा है, एक कमाएगा बाकी लोग बैठकर खाएगा तो परिवार कैसे चल पाएगा, तो सबको मिलकर काम करना होगा ना। तो आप अपनी उपस्थिति ज़रूर दर्ज कराएं। अगर आप हमारे स्टूडेंट हैं, पूरा वीडियो लाइव देखें, ऑनलाइन रहकर देखें, और आप कमेंट सेक्शन और लाइक पर जाकर ये ज़रूर बताएं कि आपने वीडियो देखा। अदरवाइज कोई भी टीचर, मैं क्या, कोई भी टीचर बनाने की हिम्मत नहीं करेगा, काफ़ी मेहनत लगती है, आउटकम कुछ तो होना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में आगे के पैराग्राफ लेकर आऊँगा। Thank you.